दूर युद्व से भागते नाम रखा रणधीर दूर युद्व से भागते नाम रखा रणधीर भाग्य चंद की आज तक सोई है तकदीर प्रधान मंत्री नरेंद्र बोधी ने विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव पर जवाब दिया अपने संबोधन के दौरान उन्होंने विपक्ष पर करारा हमला पूला और कहा कि विपक्ष का अविश्वास प्रस्ताव हमारे लिए शुब होता है पीम ने ये कहा कि विपक्ष के लिए राजनीती करना ज्यादा जरूरी है प्रधान मंत्री ने कॉंग्रेस पर अधीर रंजन को दर खिनार करने की बज़ा पूछी साथी उन्होंने तंग कस्ते हुए कहा कि अधीर रंजन गुड़ का गोबर करने में माहिर है अधीर बाबू को क्या साल हो गया उनकी पार्टी ने उन्हें बोलने का मोका नहीं दिया ये तो कल अमीद भाई ने बहुत बहुत जिम्मेवारी के साथ कहा कि भाई अच्छा नहीं लग रहा है और आपकी उधारता थी कि उनका समय समाप्त हो गया था तो भी आपने उनको आज मोका दिया लेकिन गुड़ का गोबर कैसे करना उसमें ये माहिर है अपनी बात साबित करने के लिए प्रधान मंत्री ने कई उधारन भी दिये आप खोधी सुनिये प्रधान मंत्री ने महा गट बंदन इंडिया पर भी निशाना साथा और कहा कि विपक्ष ने अंडिये में दो लगा दिये पी-म ने विपक्ष के घवण का प्रतीक बता रादा इनकी मुस्वत ऐसी है कि खुद को जिन्दा रखने के लिए खुद को जिन्दा रखने के लिए इनको एंडिय के काही सहारा लेना पड़ा है लेकिन आदत के मुताबिक गमंड का जो आई है ना आई वो उनको छोड़ता नहीं है और इसलिए एंडिये में दो आई पिरो दिये दो गमंड के आई पिरो दिये पहला आई छब्वीस दलों का गमंड और दूसरा आई एक परिवार का गमंड एंडिये भी चुरा लिया कुछ बतने के लिए वही प्रदान मंत्री ने मणिपूर हिंसा को लेकर क्या कुछ कहा आप खुदी सुनिए कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए केंदर सरकार राज सरकार मिल करके भरपूर प्रयास कर रही है और मैं देश के समी नागरुकों को आस्वस्त करना चाहता हूँ कि जिस प्रकार चे प्रयास चल रहे है निकट भविश में शांती का सुरत जुरूर हुगेगा सदन आपके साथ हम सब मिल करके कोई यह हो या न हो हम सब मिल करके इस चनोती का समाधान दिका लेंगे वहां फिर से स्वांती की स्थापना होगी मैं मनिपूर के लोगों को विश्वाद दिलाता हूँ कि मनिपूर फिर विकास के रहा पर तेज गरती से आगे बढ़े कुल मिलाकर अव विश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन के दौरान विपक्ष को जम कर घेरा और कई मुद्दों पर विपक्ष को आईना दिखाने का भी काम किया सूर्या समाचार के लिए ब्यूरो रिपोर्ट